Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की Social science एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 9th की सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान के Chapter नंबर 2 का अगला टॉपिक। चैप्टर का नाम क्या है? संविधान निर्माण। और आज के टॉपिक का नाम क्या है? भारतीय संविधान का निर्माण। ठीक है, अब इसके पहले हमने इस चैप्टर में क्या-क्या जाना था? संविधान निर्माण का जो आपका Chapter नंबर 2 है, इस चैप्टर का हमने पाठ परिचय जाना है। फिर दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक संविधान के बारे में जाना। फिर हमने जाना कि हमें संविधान की जरूरत क्यों है, क्या आवश्यकता है, संविधान के कार्य क्या-क्या हैं। इतनी सारी बातें हम पहले के वीडियोस में जान चुके हैं। उम्मीद है सारे वीडियोस आपने देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो फटाफट से जाइए और सारे वीडियोस को देख लीजिए। अब आज बारी आती है भारतीय संविधान का निर्माण। भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसका निर्माण कैसे हुआ था। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज्ड कंप्लीट कोर्स के साथ। अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक लिंक दी है, वहां से आप सारे ई बुक्स और नोट्स भी अवेल कर सकते हैं। ऑलराइट, तो मैग्नेट ब्रेन्स आप सभी के लिए cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी प्रोवाइड कराता है और उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन जिसका नाम है भारतीय संविधान का निर्माण। अब भारतीय संविधान का निर्माण कब हुआ? पहले तो बात आती है कि भारत को आजाद होने दो, किसी भी देश जब तक आजाद नहीं होगा कोई भी देश तब तक उसके बाद उसका संविधान बन पाएगा, जब तक आजाद नहीं होगा तब तक नहीं बन पाएगा। तो भारत कब आजाद हुआ था? भारत आजाद हुआ था 15 अगस्त सन 1947 को। ये बात तो हम सभी को ज्ञात है, ठीक है। हम आजाद कब हुए थे? 15 अगस्त 1947 को हम आजाद हुए थे और उसी के उपलक्ष्य में 15 अगस्त को प्रतिवर्ष स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। अब गुलाम हम किसके थे? तो भैया अंग्रेजों के ही गुलाम थे हम भी, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका के बारे में हमने जाना कि दक्षिण अफ्रीका किसका गुलाम था? अंग्रेजों का। अंग्रेजों ने अपनी यूरोपीय शक्ति से दक्षिण अफ्रीका को दबा के रखा था, गुलाम बना के रखा था, वहां पर अपना शासन स्थापित करके रखा था। ठीक उसी तरीके से भारत पर भी इनने अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित करके रखा था। क्लियर हो रही है बात? तो जब भारत आजाद हुआ था तो उसके पहले भारत और पाकिस्तान दोनों एक ही देश हुआ करते थे, अब अलग-अलग हो गए, ठीक है। और फिर उसके बाद बंटवारा हो गया, ठीक है, माउंटबेटन प्लान अगर आपने पढ़ा हो, माउंटबेटन योजना, तो उसके तहत यह घोषणा करी गई थी कि भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग देश बनाए जाएंगे और भारत का बंटवारा भी हुआ। तो दोनों देश बंटवारे को सहन भी नहीं कर पा रहे थे, लेकिन बंटवारा हुआ भी। अब जब बंटवारा हो गया, दो देश अलग-अलग हो गए, तो दोनों देशों के संविधान को भी अलग-अलग होना चाहिए। तो दोनों देशों का अपना-अपना संविधान भी बनाया गया ताकि देश का शासन बहुत अच्छे से चल सके, संविधान के कानूनों के अनुसार चल सके। क्लियर हो रही है बात? क्योंकि दक्षिण अफ्रीका में क्या हुआ था, दक्षिण अफ्रीका में भी यही बात हुई थी कि अंग्रेज अपना शासन कर रहे थे, जिससे दक्षिण अफ्रीका के लोग परेशान थे और दक्षिण अफ्रीका के लोग और अंग्रेज लोग एक दूसरे पर भरोसा भी नहीं करते थे। क्यों करेंगे भाई, एक व्यक्ति आप पर, आप, आपके ऊपर दमनकारी नीतियों को थोप रहा है, आपको गुलाम बना रहा है, आप कैसे उन पर भरोसा कर सकते हैं कि भाई इनके अधीन हम रहे तो भविष्य में हम स्वतंत्र रहेंगे और खुश रहेंगे? बिल्कुल नहीं। और अब जिन व्यक्तियों को आपने दबाया है उन पर भी आप भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि वो तो आपका विरोध करेंगे, बदला लेंगे। तो दक्षिण अफ्रीका में किस चीज की जरूरत पड़ी कि भाई इस देश का एक संविधान होना चाहिए, आपसी सहमति के माध्यम से दक्षिण अफ्रीका में भी एक संविधान बना। ठीक उसी प्रकार से भारत देश का भी एक संविधान बनाया गया। ठीक है, भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ और उसके बाद पाकिस्तान का अलग संविधान बना और भारत का एक अलग संविधान बना। सबसे पहले संविधान सभा बनाई गई भारत के लिए कि एक संविधान सभा बनाई जाएगी, वो ये डिसाइड करेगी कि भारत के संविधान में कौन-कौन सी बातें जोड़नी चाहिए। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? तो इस तरीके से भारतीय संविधान के निर्माण की शुरुआत होती है। अब चलते हैं अपन आगे की बातों पर। तो सबसे पहले आज जो भारतीय संविधान का निर्माण यानी कि making of the Indian constitution की हम बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें संविधान निर्माण के रास्ते के बारे में कि संविधान निर्माण का रास्ता आखिर क्या था, क्या है। देखें तो भारत जैसे विशाल व विविधता भरे देश के लिए संविधान बनाना आसान नहीं था। हम सभी को पता है कि भारत कितना बड़ा देश है, कितना विशाल देश है। ठीक है, भारत का क्षेत्रफल कुल कितना है कोई जानता है? सबसे पहले पहले हम क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें, भारत की विशालता को सबसे पहले हम क्षेत्रफल की दृष्टि से मापें तो भारत का क्षेत्रफल कितना है पता है आप सभी को? ज्योग्राफी अगर आपने पढ़ी हो, मैंने ज्योग्राफी आपको पढ़ा दी है, उसके तीन चैप्टर्स भी पढ़ा दिए हैं। तो सबसे पहले चैप्टर में हमें भारत के आकार और भारत की स्थिति में पता चलता है कि भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है। तो इतना बड़ा देश है और भारत में सबसे ज्यादा जनसंख्या निवास करती है। वर्तमान आंकड़ों की बात करें तो जनसंख्या के मामले में भारत प्रथम स्थान पर पहुंच चुका है और भारत की जनसंख्या 140 करोड़ को पार कर चुकी है। तो इतने बड़े देश के लिए संविधान बनाना क्या आसान बात है? बिल्कुल आसान बात नहीं है। तो भारत जैसे विशाल और विविधता भरे देश, अब इस विविधता शब्द का अर्थ क्या है? विविधता यानी कि अलग अलग धर्म को मानने वाले लोग, अलग अलग जाति को मानने वाले लोग, अलग अलग भाषा को बोलने वाले लोग, ठीक है, और अलग अलग रंग रूप के लोग जब एक ही देश में निवास करते हैं तो उसमें विविधता तो होगी। विविधता का मतलब क्या होता है भाई? विविधता का मतलब क्या होता है? डाइवर्सिटी, ठीक है। तो इतनी विविधता भरा देश है, तरह तरह के लोग यहाँ पर निवास करते हैं, इतना बड़ा देश है, इतनी ज्यादा जनसंख्या निवास करती है, इतना बड़ा क्षेत्रफल है, तो क्या उस देश का संविधान बनाना आसान काम था? बिल्कुल भी नहीं था, लेकिन बनाया गया। और भारत देश के संविधान को बनने में कितना समय लगा? भारत देश के संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का टोटल समय लगा था। ऑलराइट, फिर अठारह के बाद से ब्रिटिश सरकार ने भारत सरकार के लिए कई अधिनियम पारित करे। अठारह में तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, उसके बाद की बात हो रही है, ठीक है। तो अठारह से जो है भारत में ताज का शासन चालू हो गया था, रानी विक्टोरिया का शासन चालू हो गया था। तो तब से ब्रिटिश सरकार ने, हम पर अधिकार किसने किया था? ब्रिटिश सरकार ने। तो ब्रिटिश सरकार ने भारत सरकार के लिए कई सारे अधिनियम, कई सारे एक्ट पारित करे, कई सारे चार्टर एक्ट लेके आए, ठीक है। लेकिन उन नियमों के मुताबिक शासन चल नहीं पाया। क्यों? क्योंकि भारतीय आकांक्षाओं को वो ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाए गए अधिनियम पूरा नहीं कर पाए, ठीक है। जैसा भारत की जनता चाहती थी कि हमारे देश का शासन ऐसे चले, ठीक है, वैसी उन नियमों में बात ही नहीं थी। वो जो नियम ब्रिटिश सरकार ने बनाए थे अठारह के बाद, जितने भी अधिनियम पास किए थे, जितने भी एक्ट पास किए थे, उनमें भारतीयों की भलाई कहीं नहीं दिखती थी। उसमें किसका भला दिखता था? सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश सरकार का भला दिखता था। इसलिए वो सारे अधिनियम ब्रिटिश, जो ब्रिटिश सरकार के द्वारा बनाए गए अधिनियम थे, वो भारतीयों की इच्छाओं को पूरा नहीं कर पाए थे, ठीक है। तो फिर आगे बात क्या होती है कि देश ने धर्म के आधार पर हुए बंटवारे की विभीषिका भी झेली थी। भारत पाकिस्तान का बंटवारा, जो धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ था, तो विभीषिका यानी कि वो जो भयानक स्वरूप था, वो जो दर्द था, वो भी झेला था। किसके बंटवारे की बात हो रही है यहाँ पर? यहाँ पर बात हो रही है भाई साहब भारत और पाकिस्तान की।
किसकी बात हो रही है? भारत और पाकिस्तान की बात हो रही है। तो <clears throat> ये सब भी झेला था, ठीक है। फिर 1928 की हम बात करें, ठीक है, तो 1928 में क्या हुआ था? मोतीलाल नेहरू, किसकी बात हो रही है? मोतीलाल नेहरू की बात हो रही है, जवाहरलाल नेहरू की नहीं। तो 1928 में मोतीलाल नेहरू और कांग्रेस के आठ अन्य नेताओं ने भारत का संविधान लिखा था। प्रक्रिया तब से चालू हो गई थी, क्योंकि जो ब्रिटिश सरकार नियम बना रही थी वो भारतीयों को पसंद नहीं आ रहे थे, क्योंकि वो उनकी भलाई में नहीं थे। उनसे सिर्फ और सिर्फ किसका भला हो रहा था? उन अधिनियम से या उन एक्ट से, उनसे सिर्फ और सिर्फ भला हो रहा था ब्रिटिश सरकार का। भारत पाकिस्तान का जो बंटवारा हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, जब भारत आजाद हुआ था तब उसको भी वो भारत झेल नहीं पा रहा था, ठीक है। तो भाई संविधान की जरूरत तो पड़ेगी, लेकिन इस संविधान की शुरुआत कब से हो गई थी? 1928 से हो गई थी संविधान को लिखने की शुरुआत, ठीक है। तो 1928 में मोतीलाल नेहरू और कांग्रेस के आठ अन्य नेताओं ने अपना एक संविधान लिखा था, भारत का एक संविधान लिखा था, लेकिन उस समय वो लागू नहीं हो पाया था क्योंकि भारत देश को आज़ादी नहीं मिल पाई थी। फिर 1931 की हम बात करें तो 1931 में क्या हुआ था? 1931 में जो है कराची में, कहां पर? कराची। कराची कहाँ है भाई? पाकिस्तान में है। तब तो पाकिस्तान भारत का ही हिस्सा था, यानी कि भारत के ही कराची में, क्योंकि पहले भारत पाकिस्तान एक थे, बंटवारा तो 1947 में हुआ था। तो 1931 में कराची में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885 में हुई थी। और 1885 से प्रत्येक वर्ष, हर एक वर्ष जो है कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित किया जाता था, यानी कि एक सम्मेलन आयोजित किया जाता था। तो 1931 में वो सम्मेलन कहाँ हुआ? पाकिस्तान के कराची में हुआ, ठीक है। और पाकिस्तान भारत का ही हिस्सा था तब, यानी कि कराची भारत का ही हिस्सा था। तो 1931 में कराची में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में यह प्रस्ताव ये भी रखा गया कि आजाद भारत का संविधान कैसा होना चाहिए। और 1928 में मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के आठ अन्य नेताओं के साथ संविधान को लिखा भी था। तो 1931 में जब कराची में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ तो उसमें ये प्रस्ताव यानी कि प्रपोजल, प्रस्ताव का मतलब क्या होता है? प्रपोजल, ये प्रपोजल भी रखा गया कि आजाद भारत का संविधान कैसा होगा। ऑलराइट, और इन दोनों ही दस्तावेजों में स्वतंत्र भारत के संविधान में क्या बात कही गई है? इन दोनों ही दस्तावेजों में स्वतंत्र भारत के संविधान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, कौन से दो दस्तावेज? एक जो 1928 में मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के आठ अन्य नेताओं के साथ लिखा था और 1931 में कराची अधिवेशन में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में जो प्रपोजल रखा गया था, जो प्रस्ताव रखा गया था, उसमें भी ये बात लिखी गई थी कि भारत के संविधान में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। अब सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या होता है? क्या होता है? यानी कि 18 वर्ष और उससे अधिक आयु का हर एक व्यक्ति मदद करने का अधिकार रखता है, वोट देने का अधिकार रखता है, मतदान का अधिकार रखता है। तो कौन-कौन सी बातें थी? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, स्वतंत्रता और समानता का अधिकार और अल्पसंख्यकों के, किसके? अल्पसंख्यकों के अधिकारों की बात भी कही गई थी दोनों बार, 1928 में भी, ठीक है, और 1931 में भी। ऑलराइट, क्लियर। 1928 में जो मोतीलाल नेहरू ने अपनी रिपोर्ट दी थी उसमें, और 1931 में कब? जब कराची अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का। क्लियर, ठीक है। तो इस तरह से भारतीय संविधान की नींव रखी गई थी। जब आप घर बनाते हैं तो घर बनाने के लिए सबसे पहले फाउंडेशन बनाना पड़ता है, यानी कि नींव बनानी पड़ती है, तभी वो घर मंजिल बाय मंजिल मजबूत बना रहता है और कई वर्षों तक मजबूती के साथ खड़ा रहता है। तो इसी तरीके से भारतीय संविधान की नींव 1928 और 1930 से बनना प्रारंभ हो चुकी थी। ऑलराइट, क्लियर। अब देखें, अब बात करते हैं हम किसकी? संविधान सभा की। सबसे पहले तो हमने बात करी कि संविधान का रास्ता कहां से प्रारंभ होता है, नींव किस तरीके से रखी गई थी। अब बात करते हैं संविधान सभा की। संविधान सभा यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली। तो संविधान सभा की बात अब यहाँ कैसे आई? तो संविधान सभा की बात कुछ इस तरीके से आई क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण भूमिका थी संविधान बनाने में कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली यानी कि संविधान सभा की। जी हाँ, तो संविधान सभा के लिए कुछ प्रतिनिधियों का चुनाव भी किया गया कि संविधान सभा में कौन-कौन रहेगा, उस असेंबली में किन-किन व्यक्तियों की भागीदारी रहेगी। तो अलग-अलग पदों पर अलग-अलग व्यक्तियों को संविधान सभा में शामिल किया गया। ठीक है, तो जो भी चुने हुए प्रतिनिधि थे, जो भी चुने हुए जनप्रतिनिधि थे, तो चुने हुए जनप्रतिनिधियों की जो सभा संविधान नामक विशाल दस्तावेज को लिखने का काम करती है, उसे क्या कहा गया? उसे ही कहा गया संविधान सभा। क्लियर हो रही है बात? तो चुने हुए जनप्रतिनिधियों की जो सभा संविधान नाम के एक विशाल दस्तावेज को, छोटा मोटा डॉक्यूमेंट तो है नहीं, एक बहुत बड़ी किताब है, तो जिस सभा ने इस दस्तावेज को, संविधान नाम की किताब को लिखने का काम किया था, उसे किस नाम से जाना जाता है? संविधान सभा या कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के नाम से जाना जाता है। ऑलराइट, क्लियर।
अब <coughs> भारतीय संविधान सभा की बात आती है कि भारतीय संविधान सभा कब शुरू हुई, कैसे बनी, कौन-कौन से व्यक्ति थे संविधान सभा में, तो कई सारे व्यक्ति थे जिसमें सबसे प्रमुख नाम आता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। किसका? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। क्यों इनका नाम सबसे महत्वपूर्ण रूप से सामने आता है? क्योंकि संविधान सभा को, संविधान सभा का जो प्रारूप था, संविधान का जो प्रारूप था, ड्राफ्ट था, वो किसके द्वारा लिखा गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा ही लिखा गया था। ठीक है, कि संविधान होना कैसा चाहिए। ठीक है, तो भारतीय संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुए थे? यानी कि अब संविधान सभा में जो ये जनप्रतिनिधि की बात हो रही है कि चुने हुए जनप्रतिनिधियों ने संविधान नाम की किताब को या दस्तावेज को लिखने का काम किया था, उसे संविधान सभा कहा जाता है। अब संविधान सभा के लिए उन जनप्रतिनिधियों का चुनाव कब हुआ? ठीक है, तो भारतीय संविधान सभा के लिए जुलाई 1946 में चुनाव हुए थे। कब हुए थे? जुलाई 1946 में चुनाव हुए थे भारतीय संविधान सभा के लिए। और संविधान सभा की पहली बैठक की बात करें तो संविधान सभा की पहली बैठक दिसंबर 1946 को हुई थी। कब हुई थी? दिसंबर 1946 को इनकी पहली बैठक हुई। ठीक है, चुनाव कब हुए? जुलाई 1946 में। बैठक कब हुई? दिसंबर 1946 में। ये बातें याद रखनी है भाई। यहां से सीधा सवाल पूछा जाता है कि चुनाव कब हुए, तो आप लिख देंगे जुलाई 1946 में। पहली बैठक कब हुई, तो दिसंबर 1946 में इनकी पहली बैठक हुई थी। ठीक है, और इसके तत्काल बाद देश दो हिस्सों भारत और पाकिस्तान में बट गया था। ठीक है, कब? जैसे ही इसकी पहली बैठक हुई और इसके कुछ समय बाद भारत जो है दो, आ, दो हिस्सों में बढ़ गया था, भारत और पाकिस्तान में बढ़ गया था। ठीक है, क्लियर? <coughs> तो ये बात होती है। फिर संविधान, जब देश दो हिस्सों में बट गया है, भारत और पाकिस्तान में, ठीक है, तो अब संविधान सभा भी दो हिस्सों में बटेगी। अब दो देश हैं तो दो देशों के दो अलग-अलग संविधान बनाने हैं। ठीक है, तो संविधान सभा यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली भी दो हिस्सों में बट गई। एक हो गई भारत की संविधान सभा और एक हो गई आपकी पाकिस्तान की संविधान सभा। दो देश दो संविधान, तो दो संविधान सभाओं की भी जरूरत होगी। क्लियर हो गई बात? ठीक है, अब भारत के संविधान की हम बात करें, ठीक है, तो भारत का संविधान लिखने वाली जो सभा थी, यानी कि भारत की जो संविधान सभा थी, उसमें 299 सदस्य थे। कितने सदस्य थे? टोटल 299 सदस्य थे, जिन्होंने, जिन्होंने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अपना कार्य पूरा कर लिया था। कब कर लिया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ में अपना कार्य पूरा कर लिया था। क्लियर? और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास की तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे? अब यहां से सवाल दो तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। एक तो ये पूछा जा सकता है कि भारत का, भारत की जो संविधान सभा थी उसने संविधान लिखने का कार्य कब पूरा कर लिया था, तो आप बता देंगे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में इसने, इसने अपना कार्य पूरा कर लिया था। और इसी तारीख को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही संविधान सभा ने भारत देश के संविधान को स्वीकार कर लिया था, एक्सेप्ट कर लिया था, अंगीकार कर लिया था। ठीक है, तो आपसे सवाल पूछा जाएगा कि भारत के संविधान को संविधान सभा द्वारा कब स्वीकार किया गया, तो आप बता देंगे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया। ऑलराइट, चलिए फिर प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बिल्कुल रट लो ये बात। प्रारूप कमेटी के अध्यक्ष, अभी मैंने आपको बताया था कि भारत के संविधान के प्रारूप बनाने का श्रेय किसे जाता है, ड्राफ्ट बनाने का श्रेय किसे जाता है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी यानी कि प्रारूप समिति थी, उसके अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यानी कि बाबा साहब अंबेडकर जी थे। ठीक है, तो प्रारूप कमेटी के, कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने चर्चा के लिए एक प्रारूप संविधान बनाया। प्रारूप संविधान किसने बनाया, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। और प्रत्येक धारा पर, प्रत्येक धारा पर 2000 से ज्यादा संशोधनों पर चर्चा हुई थी। और तीन वर्षों में, तीन वर्षों में कुल 114 दिनों की गंभीर चर्चा हुई। ठीक है, तीन वर्षों में यानी कि 1946 से उन्नीस सौ उनचास, कितने वर्ष हुए, तीन वर्ष हुए। ठीक है, तो तीन वर्षों में कुल 114 दिनों की गंभीर चर्चा हुई और उन चर्चा को भी रिकॉर्ड किया गया और संभाला गया। जो चर्चा हुई तीन वर्षों में कुल 114 दिनों की जो गंभीर चर्चा हुई थी, उन, उस चर्चा को रिकॉर्ड भी किया गया था और संभाला भी गया था कि उस दौरान क्या-क्या बातें डिसाइड करी गई थी, कैसे कैसे किन किन चरणों में, ठीक है, संविधान का निर्माण हुआ था। ऑलराइट, क्लियर हो गई बात संविधान सभा के बारे में। तो एक बात और याद रखना है कि भारत का संविधान लिखने वाली सभा में कितने सदस्य थे, तो आप बता देंगे भारत का संविधान लिखने वाली सभा में 299 सदस्य थे, 300 में एक कम। हो गया याद? चलिए अब देखें <clears throat> ये जो चर्चा करी गई थी जिसको रिकॉर्ड किया गया था और संभाला भी गया था, ठीक है, उस चर्चा को रिकॉर्ड किया गया और संभाला भी गया, तो इन्हें कॉन्स्टि-, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स के नाम से बारह मोटे खंडों में प्रकाशित भी किया गया था। किस नाम से? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स के नाम से बारह खंडों में प्रकाशित किया गया। और इन्हीं बहसों से हर प्रावधान के पीछे की सोच और तर्क को समझा जा सकता है। ये जो चर्चा हुई थी कई दिनों की, 114 दिनों की जो चर्चा हुई थी, उस चर्चा, उस बहस के हर प्रावधान के पीछे की सोच और तर्क को उस जो रिकॉर्ड की गई थी उसके जरिए हम समझ सकते हैं। ऑलराइट, फिर उसके बाद बारी आती है कि भाई संविधान बन गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान भारतीय संविधान सभा के द्वारा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के द्वारा स्वीकार किया गया, एक्सेप्ट किया गया, अंगीकार किया गया। तो अब भारत का संविधान पूरे भारत पर लागू कब हुआ था? तो वो तारीख थी, भारतीय संविधान लागू होने की हम बात करें तो वो तारीख थी 26 जनवरी 1950 की। कब की तारीख थी? 26 जनवरी 1950 की। तो 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ और इसीलिए इस दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस दिन के रूप में? गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि 26 जनवरी क्यों मनाते हैं, गणतंत्र दिवस क्यों मनाते हैं, ठीक है, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू हुआ था। ठीक है, हमें हमारे देश का संविधान मिल चुका था और इसीलिए इस दिन को गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस को क्या कहा जाता है? रिपब्लिक डे, रिपब्लिक डे के रूप में मनाया जाता है। ऑलराइट, क्लियर है यहां तक की बात? सब कुछ बढ़ा जाए फिर आगे। चलिए अब बात आती है भारतीय संविधान की विशेषताओं की। भारतीय संविधान की क्या-क्या विशेषताएं हैं? भाई संविधान बन चुका है संविधान सभा के द्वारा, संविधान सभा ने एक्सेप्ट कर लिया है और भारत में 26 जनवरी 1950 को वो संविधान लागू भी कर दिया गया है। अब उस संविधान की, कॉन्स्टिट्यूशन की क्या-क्या विशेषताएं हैं, क्या क्वालिटीज हैं, उसको भी जान लेते हैं। तो सबसे पहली विशेषता हमें देखने को मिलती है संघीय सरकार। जी हाँ, हमारे देश में एक संघीय सरकार की स्थापना करी गई है जिसमें केंद्र और राज्य सरकार में उसकी शक्तियों को आपस में बांटा गया है। ठीक है, फिर संसदात्मक सरकार, जी हाँ, हमारे देश में भारत की एक संसद है, पार्लियामेंट है, वहीं से हमारे देश की सरकार जो है शासन चलाती है। उसके बाद है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक राज्य। अब प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक राज्य का मतलब क्या होता है?
तो इसका मतलब ये होता है कि हम पर, हमारे देश पर सिर्फ हमारा अधिकार है, कोई बाहरी शक्ति आकर हम पर अधिकार नहीं कर सकती। जैसे कि पहले, आजादी के पहले, भारत के संविधान बनने से पहले हम पर किसका अधिकार हुआ करता था? अंग्रेजों का अधिकार हुआ करता था। लेकिन अब हमारे पास हमारा खुद का संविधान है, हमारे संविधान के अनुसार हमारा देश चलेगा, उसी के अनुसार हम आगे बढ़ेंगे। अब कोई बाहरी शक्ति आकर अपने आ, काम या अपनी जो है अपना अधिकार हम पर नहीं थोप सकती, हमें गुलाम नहीं बना सकती। ठीक है, फिर आज बात आती है पंथ निरपेक्ष राज्य की। तो ये पंथ निरपेक्ष शब्द क्या होता है? पंथ निरपेक्ष यानी कि धर्म निरपेक्ष, यानी कि भारत के संविधान के द्वारा किसी भी धर्म को प्राथमिकता नहीं दी गई है। भारत सरकार संविधान के अनुसार सभी धर्मों को समान रूप से देखेगी, धर्म के आधार पर किसी के साथ किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। फिर उसके बाद बारी आती है मूल अधिकारों की। जी हाँ, भारत के संविधान के द्वारा भारत के नागरिकों को टोटल छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। और अगर हमारे देश के नागरिकों के मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो क्या होगा? तो उन अधिकारों का उल्लंघन होने पर उनकी भरपाई भी करी जाएगी। ठीक है, फिर उसके बाद स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की बात कही है। अगर हमारे अधिकारों का हनन होता है, हम सीधा कहाँ जाएंगे? हम कोर्ट जाएंगे। ठीक है, तो हमारे देश में सरकार के एक प्रमुख अंग के रूप में न्यायपालिका की भी स्थापना करी गई है। ठीक है, जो कि कानूनी विवादों का निपटारा करती है। उसके बाद है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, DPSP, direct principle of state policy. ठीक है, तो <clears throat> ये सारी चीजें भी जो हैं हमें मिली हैं, जिसके अनुसार हर राज्य अपनी नीतियां बना सकेगा और उन नीतियों के अनुसार उस राज्य का शासन चलेगा। ऑल राइट, तो ये हो गई हमारे भारतीय संविधान की विशेषताएं। तो आज हमने क्या-क्या जाना कि हमारे भारत देश के संविधान का निर्माण कहाँ से प्रारंभ होता है, कैसे होता है, कितना समय लगता है। और हाँ, टोटल समय की बात करें तो हमारे देश के संविधान को बनने में भाई साहब दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा था। कितना? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का टोटल समय लगा था। ऑल राइट, और उसके बाद हमने जाना भारतीय संविधान की कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं अगले सेशन में और भारत के संविधान की इन सारी विशेषताओं को हम डिटेल में जानेंगे। साथ ही साथ भारत की संविधान की प्रियम्बल यानी कि उद्देशिका प्रस्तावना को भी डिटेल में जानेंगे। तो मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं।
हमारे पास आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों माध्यम में उपलब्ध हैं और cbse board, Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराने के साथ साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर एनसीईआरटी का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको एनसीईआरटी से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास आपके लिए उपलब्ध हैं, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English, और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुली ऑर्गेनाइज्ड कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध करवाए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.